दोस्तों एसआरके के हेटर सोच रहे थे कि तीन चार साल से एसआरके की कोई मूवी नहीं आई, अब उसका जो स्टारडम है वो मर गया। लेकिन दोस्तों यहाँ पे शाहरुख खान ने एक ही वर्ड बोल के बोलती बंद कर दी कि
जिंदा है।
हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका हमारे पठान के टीजर का ब्रेकडाउन रिव्यू में। देखो भाई साहब, मूवी ग्रांड है, ग्रांड लेवल की मूवी है, तो इसका ब्रेकडाउन रिव्यू भी बनता है। काफ़ी सारे लोग पूछेंगे कि भाई फिर दोबारा रिव्यू क्यों, दोस्तों ये डिटेल में हम लोग बात करेंगे। लास्ट टाइम हमने शॉर्ट में बात की थी। देखो भाई साहब, ग्रांड लेवल की मूवी है, इसको कह सकते हैं कि magnum opus project from Bollywood. Bollywood की एक ऐसी मूवी जो उसकी इज्जत बचा सकती है, और दोस्तों कह सकते हैं कि उसमें ये लोग कामयाब भी हुए हैं। फर्स्ट स्टेप इज सक्सेसफुली, मतलब इन लोगों ने क्लियर कर दिया है। तीन स्टेप होंगे दोस्तों इस मूवी का। पहला क्लियर है, फिर ट्रेलर और फिर मूवी। अभी देखो भाई, टीजर ही मतलब किसी मूवी का जान होता है, क्योंकि वो अपनी मूवी के बेस्ट सीन अपने टीजर में दिखाते हैं। और दोस्तों अगर आप लोगों ने गौर से टीजर देखा हो तो एक दो नहीं बल्कि मेरे ख्याल से तीन चार एक्शन सीक्वेंस जो इसके इस मूवी में होने वाले हैं, यहाँ पे हमें दीदार होता हुआ दिखाई दिया, इससे ज़्यादा ही होंगे। वहीं दोस्तों यहाँ पे आइटम नंबर भी काफ़ी अच्छे होंगे और गाने जो हैं वो भी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके के होने वाले हैं। देखो भाई, किसी भी मूवी को दोस्तों तीन चीज़ चलाता है किसी भी मूवी को। पहला, स्टोरी होनी चाहिए भाई। स्टोरी नहीं होगी तो भाई अच्छी से अच्छी मूवी डाउन हो जाती है। तो आपको पता है कि यश राज की आ, स्पाई यूनिवर्स की मूवी है, तो भाई इसमें स्टोरी में तो कोई शक नहीं कि स्टोरी काफ़ी तगड़ी होगी। जिस तरीके से शुरुआत में वॉइस ओवर आता है कि वो जिंदा है या मर गया, तो इससे एक बात पता चल रही है कि दोस्तों ये स्पाई यूनिवर्स की कहानी को आगे लेके चलेगी, जो मेरे ख्याल से डिसअपॉइंट नहीं करेगी। वहीं दूसरा, स्क्रीन प्रेजेंस में स्टार पावर कैसा है, मतलब स्टार पावर होनी चाहिए तभी आपकी मूवी में ओपनिंग लगेगी। देखो भाई, आपका मूवी कितना भी एक्शन से भरपूर हो, लेकिन अगर ओपनिंग नहीं लगेगी तो मूवी वैसे ही खत्म। तो यहाँ पे गाइस शाहरुख खान जिस तरीके के आ, दिखाई पड़ रहे हैं, उनके आप लोग लुक देख सकते हो, इसने लिटरली गाइस तबाही मचा दी। वहीं इसके अलावा तीसरा, अभी आप लोग पूछोगे कि वो क्या, लेकिन मेरे ख्याल से गाइस काफ़ी सारे लोग इस बात से एग्री नहीं करते होंगे, वो है बीजीएम। लिटरली गाइस बीजीएम की जो ताकत है वो आपको जब थिएटर में आप बैठोगे ना तब आपको पता चलेगा। केजीएफ मूवी दोस्तों क्यों चली, स्टोरी अच्छी थी, पावर स्टार था, और उसमें दोस्तों जो बीजीएम था लोगों ने तारीफ़ की, जिनको नहीं भी पता था कि भाई क्या होता है ये, वो भी बोल बोल रहे थे कि भाई जो बज रहा था ना बीजीएम जब एंट्री हो रही थी या फिर कुछ सीन आ रहे थे, वो बहुत पावरफुल था। तो दोस्तों इस मूवी के ये तीन चीज़ जान है जो इस मूवी को बॉक्स ऑफिस में चलाएंगे। अभी देखो भाई, इस मूवी के लिए सब कुछ अच्छा ही अच्छा हो रहा है। अगर आप लोग देखो तो यूट्यूब में जो बड़े बड़े यहाँ पे यूट्यूबर्स हैं, सबने दोस्तों थम्स अप दे दिया है, तो पहला टेस्ट पास हो चुका है। हालांकि कुछ लोग हैं जगह इस कुछ लोग हैं जो यहाँ पे हेट्स फैला रहे हैं, नेगेटिविटी कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि यहाँ पे सस्ती कॉपी है, ये मूवी सस्ती कॉपी है। कुछ लोग कह रहे हैं कि डॉन की कॉपी की गई है, कुछ लोग कह रहे हैं रेस थ्री की। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो कह रहे हैं कि भाई जेम्स बॉन्ड की कॉपी की गई है, मिशन इम्पॉसिबल की कॉपी की गई है। कुछ ने तो ट्रिपल आई ट्रिपल एक्स के भी कहे, आपको पता होगा उसमें भी दीपिका पादुकोण थी। तो भाई देखो एक बात तो दोस्तों यहाँ पे इसको पॉजिटिव वे में भी ले सकते हैं कि हॉलीवुड से इस मूवी की कंपैरिजन हो रही है, यानी कि बॉलीवुड की मूवी के कि हॉलीवुड से कंपैरिजन हो रही है। इस तरीके की तबाही वीएफएक्स, इस तरीके का ज़बरदस्त टीजर, जगह इसको पॉजिटिव वे में ही ले सकते हैं। और देखो भाई कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि वीएफएक्स बेकार है। लिटरली गाइस यहाँ पे मैंने बहुत बड़े बड़े भाई साहब बड़े बड़े क्रिटिक्स, बड़े बड़े यहाँ पे जो यूट्यूबर हैं उनके मैंने रिव्यू देखे और हर जगह दोस्तों इसके वीएफएक्स की लिटरली तारीफ हो रही है। अभी इसका वीएफएक्स किसने दिया है, जहाँ तक गाइस मैं सही होऊंगा तो रेड चिली एंटरटेनमेंट नहीं दिया है, तो इनके ऊपर गाइस शक नहीं किया जा सकता। इनका काम आप लोग <laughs> दस पंद्रह साल पहले रिलीज़ हुई रावण में भी देख सकते हो, क्या ज़बरदस्त तरीके की, मतलब टाइम से आगे का वीएफएक्स दे दिया था भाई शाहरुख खान रेड चिलीज एंटरटेनमेंट ने। तो VFX outstanding, action outstanding, BGM बाप level, screen presence of hero ज़बरदस्त। देखो भाई यहाँ पे पठान के स्क्रीन प्रेजेंस ने दीपिका पादुकोण को भी गाइस अच्छा एंट्री मिली थी टीजर में और जॉन को भी अच्छी भी एंट्री मिली, लेकिन लोग बात कर रहे हैं सिर्फ शाहरुख खान की। तो ये था पावर ऑफ किंग खान। और दोस्तों आप लोगों ने अगर टीजर देखा है तो इसमें जो एक्शन सीक्वेंस है वो गाइज मैंने किसी पहले और किसी मूवी में देखी नहीं है। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा बर्फ़ में जो रेसिंग जो सीक्वेंस है बाइक में जो होता है वो भी काफ़ी ज़बरदस्त होगा। बताया जा रहा है कि दस पंद्रह मिनट का गाइज वो एक्शन सीक्वेंस होने वाला है, तो उसमें मज़ा आएगा। और ट्रक के ऊपर जो लड़ाई हो रही है वो भी दोस्तों बहुत ख़तरनाक हो गए। वहीं इसके अलावा जिस तरीके से गाइज यहाँ पे शाहरुख खान उड़ते हैं वो वाला मेरे ख्याल से क्लाइमैक्स होने वाला है, जिसमें वो बोलते हैं कि अपनी कुर्सियों के पेटी बांध लो, मौसम बिगड़ने वाला है। मतलब आप लोग ध्यान दे रहे हो ना, एक्शन भी, वीएफएक्स भी, बीजीएम भी, ऊपर से डायलॉग भी। भाई केजीएफ के डायलॉग दोस्तों अभी भी कान में गूंजते हैं। क्यों गूंजते हैं? क्योंकि भाई डायलॉग बहुत अच्छे थे, बीजीएम अच्छा था। तो मुझे लगता है कि दोस्तों ये मूवी बॉलीवुड को बचाएगी, शाहरुख खान को ज़बरदस्त तरीके की ओपनिंग दिलाएगी, शाहरुख खान शाहरुख खान का करियर बचाएगी। अभी देखो यहाँ पे दोस्तों प्लस पॉइंट क्या है इस मूवी के लिए। पच्चीस तारीख को मूवी रिलीज हो रही है। पच्चीस तारीख को आप लोगों को ज़रा सोचो कि दिन कौन सा है। देखो भाई वेडनेसडे है, बुधवार है, फिर अगले दिन थर्सडे है। क्या है? थर्सडे और 26 जनवरी, यानी कि तबाही निश्चित। पहले दिन ओपनिंग लगेगी, लोग पहले पहले दिन देखते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट डे की ओपनिंग खतरनाक, दूसरे दिन 26 जनवरी बवाल, फिर वीकेंड शुरू, यानी कि भाई साहब पाँच दिन का वीकेंड मिलेगा। हो सकता है कि बड़ी बड़ी मूवीज़ का ये ये मूवी रिकॉर्ड तोड़ दे। क्या डे वन की कमाई का रिकॉर्ड टूटेगा केजीएफ चैप्टर टू का, ये सोचने वाली बात है। तो कुल मिला के दोस्तों ये जो पूरा टीजर है ये बवाल टीजर है, इंटरनेट में आग लगा चुका है, ट्विटर में ट्रेंड कर रहा है।
तो देखना काफ़ी दिलचस्प होगा कि इसके 24 आवर में व्यूज़ कितने जाते हैं। एक चीज़ गाइस कमी थी कि टाइम यहाँ पे रिवील नहीं किया गया था कि हम इतने बजे टीज़र को डालेंगे, उसके वजह से शायद इसके व्यूज़ कम आए। लेकिन दोस्तों लाइक के मामले में ये रिकॉर्ड ज़रूर ही तोड़ेगी। तो आपको कैसा लगा टीजर बताओ कमेंट में। कुल मिला के दोस्तों जिस तरीके का यहाँ पे हमें एक एक्सपीरियंस दिया है सिद्धार्थ आनंद ने, शाहरुख खान ने, सल्यूट है। आप अपनी राय कमेंट में तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।